दोस्तों, आप अपने Instagram पर फॉलोअर्स इंक्रीज करने के लिए क्या क्या ट्रिक यूज करते हैं, तो मैं आपको बता देता हूं कि सबसे ज़्यादा लोग यूट्यूब पर वीडियो देखते हैं कि Instagram पर फॉलोअर्स कैसे बढ़ाएं, या फिर गूगल पर सर्च करके बहुत सारी ऐसी वेबसाइट्स हैं जिनमें आपको अपना आईडी पासवर्ड लॉगिन कर लेना है, मतलब अपने अकाउंट को लॉगिन कर लेना है, वहाँ पर आपको कुछ देर वेट करना है, उसके बाद फॉलोअर्स आपके इंक्रीज हो जाएंगे। और कई वेबसाइट तो ऐसी है जहाँ पर आपको अपनी आईडी पासवर्ड से लॉगिन भी नहीं करना है, मतलब अपना यूजर नेम या वेबसाइट लिंक ही दे देना है, अपनी प्रोफाइल का लिंक ही दे देना है, वहाँ पर उससे ही आपके फॉलोअर्स इंक्रीज हो जाएंगे। लेकिन इसके बाद लोगों के पास क्या प्रॉब्लम आती है, फॉलोअर्स तो इंक्रीज हो जाते हैं आसानी से फ्री में वो भी, लेकिन उसके बाद आपका अकाउंट डिसेबल कर दिया जाता है Instagram की तरफ से, क्योंकि लगातार जब आप इसी ट्रिक को यूज करते रहते हैं तो Instagram की पकड़ में आ जाते हैं और आपका अकाउंट डिसेबल कर देता है, और ऐसे अकाउंट जल्दी से रिकवर भी नहीं होते हैं। लेकिन फिर भी अगर आप फॉलोअर्स ही बढ़ाना चाहते हैं तो आपको एक तरीका मैं बता देता हूँ कि आप अपने Instagram पर बहुत सारे अकाउंट क्रिएट कर लो, सौ, दो सौ, पाँच सौ जितने भी आप अकाउंट क्रिएट करना चाहें वो कर सकते हैं आसानी से। फिर उन्हीं अकाउंट से अपने अकाउंट्स को फॉलो कर लो, वहाँ से आपके फॉलोअर्स इंक्रीज हो जाएंगे। लेकिन अब आप लोगों को ये पता होगा कि Instagram पर अकाउंट क्रिएट करने के लिए Mobile नंबर या ईमेल आईडी वगैरह देनी पड़ती है और वहां पर उसको वेरीफाई भी करना पड़ता है। तो हम इतनी सारी ईमेल आईडी लाएंगे कहां से? तो वो सब मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने Instagram अकाउंट पर मल्टीपल अकाउंट कैसे बना सकते हैं, यानी बहुत सारे अकाउंट आप कैसे क्रिएट कर सकते हैं, वो भी विदाउट ईमेल आईडी के। तो चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर लेना। तो चलिए Mobile की स्क्रीन पर चलते हैं। तो Mobile की स्क्रीन आप देख सकते हैं। सबसे पहले अपने Instagram को ओपन कर लेता हूँ यहाँ पर और आपको एक नया अकाउंट क्रिएट करके दिखा देता हूँ। पहले मैं इसको लॉग आउट कर लेता हूँ। तो अकाउंट क्रिएट करने के लिए सबसे पहले आपको ईमेल आईडी की ज़रूरत पड़ेगी। तो ईमेल आईडी आप कहाँ से लाएंगे, क्योंकि ईमेल आईडी तो यहाँ पर आपको चाहिए ही चाहिए। तो बिना ईमेल आईडी के यहाँ पर आपका अकाउंट क्रिएट नहीं होगा। तो आपको मैं बताता हूँ सबसे पहले क्या करना है। आपको अपने Mobile में प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है और प्ले स्टोर को ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको सर्च कर लेना है ऊपर टेम्प ईमेल, यानी ये टेम्प्रेरी ईमेल है। यहाँ पर टेम्प्रेरी ईमेल आपको यहाँ पर प्रोवाइड कराता है ये एप्लीकेशन। यहाँ पर आप बहुत सारे टेम्प्रेरी ईमेल का यूज कर सकते हैं। तो इसको पहले अपने Mobile में इंस्टॉल कर लेना है। अच्छी खासी इसकी रेटिंग है और बहुत ज़्यादा एक करोड़ से ज़्यादा इसके डाउनलोड है। तो आप इसको एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लीजिए, फिर मैं आपको बताता हूँ क्या प्रोसेस करना है आगे। तो ये टेम्प्रेरी ईमेल वाला एप्लीकेशन इंस्टॉल हो गया है, इसको मैं ओपन करके दिखा देता हूँ। तो एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद ही आपके सामने यहाँ पर जो ईमेल है शो होने लग जाएगा। यहाँ पर ऑलरेडी ईमेल शो हो रहा है एक। तो इसको अगर आप चेंज करना चाहें तो चेंज पर क्लिक करके यहाँ पर चेंज कर सकते हैं। यहाँ पर चेंज पर जैसे ही आप क्लिक करते जाएंगे तो बहुत सारे आपके ईमेल आईडी यहाँ पर चेंज होते जाएंगे और बहुत सारे ईमेल आईडी यहाँ पर आपको शो होते जाएंगे, उनको आप यूज कर सकते हैं। तो यहाँ से आप इस ईमेल आईडी को कॉपी भी कर सकते हैं। कॉपी के पर क्लिक करके ये ईमेल आईडी यहाँ पर कॉपी हो गया है। तो अब आपको वापस Instagram में जाना है और Instagram में जाने के बाद आप यहाँ पर अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं। ईमेल आईडी डाल दीजिए, नेक्स्ट पर क्लिक करते हैं। तो ईमेल आईडी डालते ही यहाँ पर आपके पास एक कंफर्मेशन कोड आएगा, यानी उसी ईमेल आईडी पर आएगा। तो आप देख सकते हैं मेरे पास नोटिफिकेशन भी आ गया है उसी में कि you have new notification. तो मैं वापस बैक जाकर उस टेम्प्रेरी ईमेल को ओपन करता हूँ। तो यहाँ पर मतलब मेरे पास मेल भी आ जाएगा उस ईमेल पर।
तो यहाँ पर एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद आपको नीचे ऑप्शन दिखेगा इनबॉक्स का, तो इनबॉक्स पर क्लिक करना है। इनबॉक्स पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको कंफर्मेशन कोड मिल जाएगा जो वहाँ पर Instagram ने भेजा है। तो आप इसको यहाँ पर कॉपी कर लीजिए और कॉपी करने के बाद आपको यहाँ पर इसको डाल देना है। तो कंफर्मेशन कोड डालने के बाद नेक्स्ट पर क्लिक कर दिया है। तो यहाँ से देखिए इसका कंफर्मेशन कोड भी यहाँ पर वेरीफाई हो गया है। आप आसानी से अपने अकाउंट को यहाँ पर क्रिएट कर सकते हैं। मैं यहाँ पर नाम डाल देता हूँ, जो भी नाम आप यूज करना चाहें उसको डाल सकते हैं। मैं मेरा नाम यहाँ पर राहुल रख लेता हूँ, जो भी आप नाम रखना चाहें। नाम डालने के बाद आपको यहाँ पर पासवर्ड डाल देना है। पासवर्ड डालने के बाद आपकी यहाँ पर जो भी डिटेल्स है आपको सबमिट कर देनी है। डेट ऑफ बर्थ है यहाँ पर, अभी फ़िलहाल मैं एग्जांपल के तौर पर आपको समझा रहा हूँ, कुछ भी आप यहाँ पर लिख सकते हैं। तो यहाँ पर हमारा अकाउंट बनकर तैयार हो गया है। बाकी डिटेल्स आपको सबमिट कर देनी है, इसको मैं स्किप कर देता हूँ। अभी फ़ोटो वगैरह कुछ नहीं लगाएंगे, बाद में आप प्रोफाइल फ़ोटो वगैरह सब कुछ लगा सकते हैं। अभी मैं आपको सिर्फ अकाउंट क्रिएट करके दिखा रहा हूँ। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर मेरा अकाउंट क्रिएट हो गया है। यहाँ पर आप अपनी स्टोरी, रील्स वगैरह कुछ भी क्रिएट कर सकते हैं, पोस्ट अपडेट कर सकते हैं, प्रोफाइल में जाकर एडिट प्रोफाइल क्लिक कर सकते हैं और यहाँ पर अपनी जो भी आ, मतलब प्रोफाइल फ़ोटो है, मोबाइल नंबर वगैरह जो भी अपनी डिटेल्स है सब कुछ आप पर एडिट कर सकते हैं। तो इस तरह से आप अपने मल्टीपल अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं। इस आईडी से आपने एक बार अकाउंट क्रिएट कर लिया, फिर आपको वापस जाना है उस टेम्प्रेरी ईमेल में और टेम्प्रेरी ईमेल में जाने के बाद आपने जो ईमेल आईडी पहले यूज कर ली है उसको आपको इग्नोर करना है। अब आपको फिर से चेंज पर क्लिक कर देना है और चेंज पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर दूसरी ईमेल आईडी यहाँ पर शो हो जाएगी। इसको आपको फिर से कॉपी करना है और फिर से Instagram पर जाकर क्रिएट अकाउंट पर क्लिक करके वहाँ से अपने अकाउंट को क्रिएट कर लेना है। अकाउंट क्रिएट करने के बाद आपको इनबॉक्स में क्लिक करना है, वहाँ पर आपका कंफर्मेशन कोड भी आ जाएगा। इस तरह से आप यहाँ पर टेम्प्रेरी ईमेल का यूज कर सकते हैं। तो सिंपल सा तरीका है, आसानी से आप अपने अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं। बहुत सारे अकाउंट आप बना सकते हैं जहाँ तक आपको टाइम हो उस हिसाब से। तो इसका यूज करके आप अपने फॉलोअर्स भी बढ़ा सकते हैं या और अदर कामों के लिए भी इसको यूज कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।